सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, मैं आज आप सभी के सामने प्लेटो की जो बुक्स है और उनको याद रखने की ट्रिक है वो लेके आया हूँ। मुझे पता है कि हम सब जितने भी लोग नेट का या किसी और परीक्षाओं जो सब्जेक्ट से संबंधित परीक्षाएँ हैं वो देते हैं, तो उसमें सबसे बड़ी समस्या आती है कि हमें जो भी दार्शनिक या विचारक होते हैं उनके बारे में हमें याद रह जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा समस्या आती है उनकी रचनाएँ और उनकी जो किताबें हैं उनको याद रखने में। तो हम आज कोशिश करेंगे कि ट्रिक्स के माध्यम से हम प्लेटो की जितनी भी बुक्स हैं, जो महत्वपूर्ण बुक्स हैं, उन सबको आज याद कर पाएँ। पहले थोड़ा सा प्लेटो का जो संक्षिप्त जीवन है वो देख लेते हैं कि प्लेटो का जीवन, इनका जन्म है 428, कहीं कहीं 427 भी लिखा आता है, ईस्वी पूर्व हुआ था, और इनकी मृत्यु है वो तीन सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व हुई थी। तो इनका जो जीवन पूरा 80 साल या हम इक्यासी साल कहेंगे ये रहा था। इनका जो वास्तविक नाम था वो अरिस्तोक्लीज था और इनके पिता का नाम अरिस्तोन था। तो इस प्रकार से हम अभी आगे बढ़ रहे हैं अपने ट्रिक्स की, ट्रिक्स की तरफ। प्लेटो की जो महत्वपूर्ण बुक्स है उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। वैसे प्लेटो की काफ़ी सारी बुक्स है, लेकिन जो बार-बार एग्जाम में पूछी जाती है आज हम उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे। पहली जो सबसे महत्वपूर्ण बुक है प्लेटो की वो द रिपब्लिक। पहले एक बार हम इन बुक्स को पढ़ लेते हैं, फिर हम इनको ट्रिक्स के माध्यम से भी देखेंगे। पहली बुक है इनकी रिपब्लिक। इन्होंने इस बुक में आदर्श जो राज्य है उसके बारे में बात की थी। दूसरी है द स्टेट्समैन. इनके बारे में इन्होंने थोड़ा आदर्शवाद जो है वो थोड़ा कम किया और व्यवहारिकता की तरफ आना इन्होंने शुरू किया। तीसरी द लोज. लोज को प्लेटो की अंतिम बुक मानी जाती है और लोज में हम ये कहेंगे कि प्लेटो बहुत ज़्यादा आदर्शवाद से जो व्यवहारिक है या जो कानूनी प्रतिबंध है जो शासक पे लगाने की तरफ चले गए थे। इसी प्रकार से सिंपोजियम है। तो चार बुक है ये। इसके बाद में जो और महत्वपूर्ण वो बुक्स देखते हैं। पांचवी बुक्स है गोर्जियस। छठी है जो उनके गुरु थे सुकरात, उन्हीं के डायलॉग्स है सोक्रेटिक डायलॉग्स। और सातवीं है टाइमेस, आठवीं मीनो, नौवीं अपोलोजी एंड दसवीं फेडो। ये दस बुक्स हैं, इनको हम एक ट्रिक्स छोटी सी है उसके माध्यम से आप इनको हमेशा के लिए याद पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या ट्रिक है। जो पहले आपने चारों जो आपके सामने अभी दिखाई दे रही है, चारों बुक्स है, the Republic, the Statesman, the Laws, the Symposium. इनको आप फोर दी के नाम से याद रख सकते हो। मुझे पता है कि आपके दिमाग में ये भी आ सकता है कि दी तो केवल इन्हीं के बुक्स में क्यों, और भी बहुत सारी बुक्स में आपके सामने आ जाएगा। लेकिन हम जब किसी भी विषय की तैयारी कर रहे हैं तो हमें एक थोड़ा सा हिंट चाहिए जिससे हम याद कर पाएँ। तो फोर दी, जब भी आप फोर दी को जिक्र करोगे या प्लेटो जब भी नाम आपके दिमाग में आएगा तो फोर दी एकदम से आएगा। फोर दी का मतलब ये चारों बुक्स आपके दिमाग में सीधे से एकदम छप जाएगी, the Republic, the Statesman, the Laws and the Symposium. तो फोर दी, फोर दी का मतलब ये चारों बुक्स। आगे, आगे आते हैं पांचवी गोर्जियस। गोर्जियस की आप जी याद रखिए, सोक्रेटिक डायलॉग्स है उसका एस याद रखिए, टाइम्स है, टाइमेस है उसका टी, मीनो का एम, अपोलॉजी का ए एंड फेडो का पी। इस प्रकार से ये जो छह बुक्स है उनको आप जीएसटी मैप नाम दे सकते हो, जीएसटी मैप। अब अगर प्लेटो की सभी महत्वपूर्ण बुक्स को आपको रिकॉल करना है तो केवल आपको four the and GST map, four the and GST map, the कह सकते हो, द कह सकते हो, वो आप जैसा भी आपको अच्छी प्रकार से लगे वो बात कर सकते हो। तो फोर, जब भी आपको दिमाग में भी दिमाग में आए कि प्लेटो की महत्वपूर्ण बुक कौन सी है तो आपके दिमाग में आएगा कि four the and GST map. अब इससे आपको ये सारी बुक्स अपने आप रिकॉल हो जाएगी आपके माइंड में। तो इस प्रकार से मैं उम्मीद करूंगा कि ये छोटी सी कोशिश है वो आपको आगे आने वाले जो आपके एग्ज़ाम हैं उसमें जब भी बुक्स पूछी जाएगी तो उसमें ये मदद करेगी। मेरा अभी मैंने ये लक्ष्य रखा है कि कम से कम 500 से 700 जो किताबें हैं उन सभी किताबों को आपके सामने किसी संदर्भ के माध्यम से जोड़ करके, किसी छोटी ट्रिक्स के माध्यम से या जो भी कहानियों के माध्यम से मैं आपको वो सारी बुक्स याद करवा पाऊँ। तो हम इसके अंतर्गत पॉलिटिकल की भी है, लोक प्रशासन की है, हिस्ट्री की है, समाजशास्त्र की है, इन सब के जो बड़े विचारक हैं और उनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं उन सब का हम अध्ययन करेंगे। तो आप अगर मेरे, मुझे पहली बार सुन रहे हो या इस मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो आगे की और जो ट्रिक्स के माध्यम से वीडियो आने वाली है उनको प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि बिना आपको ढूंढे हुए वो सारी शॉर्ट ट्रिक्स वाले बुक्स आपको मिल पाएँ। तो आप सब साथियों का इतने लंबे समय तक मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you.